पावर ऑफ एन अटॉर्नी किसे कहते हैं? पॉवर ऑफ अटॉर्नी समझने के लिए चलिए समझने के लिए एक छोटा सा एग्जांपल देते हैं। जब एक आदमी, सपोज करो ये एक आदमी है, दूसरा ये आदमी है, ये आदमी इसके पास टाइम नहीं है, जिसके कारण इसने अपनी पावर्स इसको दे दिए कि आप मेरे बदले में एक्सरसाइज करो, जो पावर्स मेरे पास थी, मैं जिस पोस्ट पे था वो पावर्स थी, वो मैं आपको दे रहा हूँ, आप उस पावर को एक्सरसाइज करो, एंजॉय करो और जो जो काम करना है कर सकते हो। तो ये अपनी पावर्स को दे रहा है। जो दे, जो ले रहा होता है पावर्स उसको कहते हैं डोनी, जो दे रहा होता है उसे कहते हैं डोनर। और भी इसके नाम है, जो ले रहा होता है, जो पावर्स ले रहा है ना, उसको कहते हैं एजेंट, और जो पावर्स दे रहा है उसको कहते हैं प्रिंसिपल। तो प्रिंसिपल एजेंट का रिलेशन होता है, डोनर डोनी का रिलेशन होता है। जो ले रहा होता है उसका एक और नाम होता है अटॉर्नी। अब अगर आपको ढंग से देखो तो हम क्या कर रहे हैं, पॉवर ऑफ अटॉर्नी, मतलब अटॉर्नी जो डोनी है, अटॉर्नी है, एजेंट है, तीनों इसी का नाम है। तो ये जो डोनी है इसी की पावर्स को हम देखने जा रहे हैं। तो ये किस में डिफाइन होता है? तो हमारे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में एक एक्ट इसका बना हुआ है जिसका नाम है power of attorney act 1882, जिसके अंदर सारे गाइडलाइंस और साथ ही साथ अरेंजमेंट दी हुई कि क्या क्या पावर्स इसके पास होती है। पावर ऑफ अटॉर्नी दो किस्म में डिवाइड होती है, ये जाके फर्दर दो हिस्सों में डिवाइड हो जाती है। पहला आता है जनरल पावर दी जाती है अटॉर्नी को, और कुछ होती है स्पेशल पावर्स दी जाती है कि आप ये कर सकते हो। ठीक है, दो किस्म के होते हैं, एक जनरल और एक होता है स्पेशल। जनरल वाले के अंदर कहा जाता है कि आप जनरल ये सब काम कर सकते हो, इतना ही बस। स्पेशल में आपको कुछ खास पर्पस के लिए दी जा रही है और वो पर्पस कंप्लीट होने के बाद वो पावर खत्म हो जाएगी आपकी, उसके बाद आप एक्सरसाइज नहीं कर सकते। तो ये दोनों में होता है। अब हम देखते हैं वो सामने वाला जो प्रिंसिपल है वो एजेंट को क्यों देता है, अटॉर्नी को। प्रिंसिपल, प्रिंसिपल एजेंट का जो रिलेशन है, तो हम लेके चलते हैं प्रिंसिपल, प्रिंसिपल और एजेंट का। तो प्रिंसिपल क्यों पावर देता है? ऐसा होता है कि उसके पास टाइम नहीं है और कल इंपॉर्टेंट काम है, तो वो अपनी पावर्स उसको दे देता है कि आप मेरे बदले जाओ। ये जो जाने का, जाने के लिए कहते हैं, ये एक रिटर्न डॉक्यूमेंट में होता है, इसलिए पावर्स ऑफ अटॉर्नी इसी को कहते हैं। Power of attorney short form में बोलूँ तो एक जो प्रिंसिपल होता है एजेंट को बोलता है कि तुम मेरे बदले जाओ, बदले में साइन करके एक रिटर्न डॉक्यूमेंट, डॉक्यूमेंट दे देता है कि तुम मेरी पावर को एक्सरसाइज कर सकते हो, उसको कहते हैं पावर ऑफ अटॉर्नी। ठीक है, इसके अंदर क्या होता है कि बहुत सारे पावर ऑफ अटॉर्नी ज़्यादातर एक क्लोज कॉन्टैक्ट में दिया जाता है जिस पे आप विश्वास करते हो, क्योंकि मिस यूज़ करने का ज़्यादा चांसेस होता है। एक और एग्जांपल देखते हैं कि कब जब प्रिंसिपल अपनी पावर्स एजेंट को देता है। सपोज करो मुझे कल जाना है और बहुत इंपॉर्टेंट मीटिंग है, पर मुझे फीवर है तो मैं नहीं जा सकता, तो मैं किसी को अपने, एक अपनी पावर्स को यूज़ करते हुए एक रिटर्न डॉक्यूमेंट बना दूंगा, अथॉरिटी, जिसके अंदर मैं अथॉरिटी की तरह लिख दूंगा। इसका एक फॉर्मेट होता है जो हम आगे देखेंगे, इसका एक फॉर्मेट होता है, उसमें लिख दूंगा मैं कि मैं अपने बदले इन्हें भेज रहा हूँ, मेरी ये कंडीशन थी, मैं नहीं आ सकता, ये रीजंस थे, तो वो मेरे बदले जाएंगे और उनको ऐसे ट्रीट किया जाएगा जैसे मुझे ट्रीट किया जाता है। Since he I have given him power of attorney. ये पावर्स जनरल और स्पेशल दोनों हो सकती है। उम्मीद करता हूँ आपको छोटा सा समझ में आ गया होगा।